असलम उलेकुम दोस्तों, मेरा नाम फरुख उर्षी है और आज का जो हमारा लेक्टर है, यह पेड़ागोजी के सिलसले का तीसरा लेक्टर है पिछे लेक्टर में हमने टीचिंग स्ट्रेटजीज पढ़ी थी और टीचिंग स्ट्रेटजीज को समझा था और उनकी एक्साम हमने पढ़ी थी और मैंने आपको दो बड़ी एक्साम बताई थी teacher-centered strategies और student-centered strategies और teacher-centered strategies को हमने completely पढ़ा था और समझा था तो आज के lecture में हम teaching strategies की दूसरी किसम यानि student centered strategies को discuss करेंगे ये दूसरी किसम है teaching strategies की student centered strategies तो चलते हैं जी मैंने last time इसका तारुफ करवा दिया था student centered strategies यानि पढ़ाने के ऐसा लाया अमल जिसमें student central किरदार अदा करता है central role play करता है बन्यादी किरदार अदा करता है तो the teaching strategy ऐसी teaching strategy in which a student is given central role जिसमें student को बन्यादी मर्कजी किरदार दिया जाता है ठीक है जी और student जो है learning के प्रोसेस में सारा किरदार इसमें student ही अदा करता है सीखने और सिखाने के अमल में student खुद पूरे का पूरा involve होता है और teacher यहाँ पर सिर्फ as a guide के तोर पर काम करता है teacher यहाँ रहनमाई के लिए खड़ा होता है साथ मुझूद होता है और teacher उसी वक्त intervene करता है उसी वक्त मुदाफलत करता है जब students को जरूरत होती है वरना सारा का सारा अमल students खुद कर रहे होते है स्टूडेंट्स खुद सब कुछ परफॉर्म कर रहे होते हैं स्टूडेंट्स खुद नालज गेन कर रहे होते हैं स्टूडेंट्स खुद चीजों को समझ रहे होते हैं स्टूडेंट्स खुद नहीं इंफॉर्मेशन असल कर रहे होते हैं और इसकी मैंने एक्जम्पल पहले भी दी थी और आप भी कॉपरेटिव लर्निंग स्ट्राटेजी यानि स्टुडेंट सेंटर स्ट्राटेजी की एक आगे एक्जम्पल है कॉपरेटिव लर्निंग स्ट्राटेजी तो आज हमारा टापिक होगा कॉपरेटिव लर्निंग strategy यानि बाहमी तावन से सीखने का लायाए अमल या तरीका अच्छा इस strategy में हम क्या करते हैं हम students जो हैं उनको एक task दे देते हैं ठीक है जी उनको हम task दे देते हैं और उस task के मकासिद भी उनको बता देते हैं और उस task को student खुद perform करते हैं और आखर में वो reward पाते हैं पजिराई पाते हैं फीड़ बैक पाते हैं ठीक है जी तो cooperative learning strategy में students को एक task दिया जाता है और students को वो task अपनी cooperation, एक दूसरे की help, एक दूसरे की मदद और एक दूसरे के तावन से करना होता है ठीक है जी इस strategy में हम ये करते हैं कि students के groups बना देते हैं और उनको एक task हर group को दे देते हैं और उस task को students ने मिल जूल के पूरा करना होता है तो इस task को पूरा करने में students क्या करते हैं बहुत कुछ सीकते हैं बहुत सी नई बाते हैं पता चलती हैं बहुत सारे नए skills उनको पता चलते हैं ठीक है जी तो cooperative learning strategy क्या है स्टूडेंट्स जो हैं उनको एक टास्क दे दिया जाता है उस टास्क के मकासिद बता दिया जाते हैं और स्टूडेंट्स ने मिलकर एक दूसरे के बाहमी तामन से एक दूसरे के साथ को अपरेट करते हुए एक दूसरे के साथ को आर्डिनेट करते हुए उस टास्क को पूरा करना होता है और जब वो टास्क पूरा कर लेते हैं तो फिर उनको reward असल होता है ये reward टीचर की appreciation टीचर की पजिराई की शकल में होता है ठीक है जी तो next हम इसको detail में समझते हैं तो cooperative learning strategy cooperative learning strategy जो है इसके outcomes इसके नतायज क्या होंगे तो इसका पहला नतीज़ा होगा academic achievement यानि बच्चे जो हैं वो कुछ नपकुछ सीखेंगे कोई नो कोई नई information उनके पास आएगी ठीक है जी मसाल के तोर पर आप class में बच्चों को बच्चों को एक task देते हैं बच्चों के तीन चार आप groups बना देते हैं और उन groups को एक task आप दे देते हैं मसाल के तोर पर उनको आप task दे देते हैं कि आप लोगों ने एक model बनाना है ठीक है जी skeleton का model बनाना है यानि इनसानी जो ढ़ांचा है उसका model बनाना है ये task है तो वो जब उसको मिल जूल कर task को पूरा करने की कोशिश करेंगे तो वहां पर वो कुछ ना कुछ सीखेंगे वो skeleton के बारे में कुछ ना कुछ मालूमात कुछ ना कुछ नई बात उनको पता चलेगी model बनाते हैं ठीक है जी दूसरी चीज tolerance and acceptance of diversity थी यह दूसरा नतीज़ा cooperative learning का क्या होगा कि बच्चों में tolerance हाएंगी बर्दाश्ट हाएंगी जब वो मिल जूल कर काम करेंगे तो एक दूसरे को tolerate करना एक दूसरे को बर्दाश्ट करना एक दूसरे के साथ काम करना यह सीखेंगे ठीक है जी कि दूसरे स्टूडेंट के साथ एक स्टूडेंट है उसे यह बात पता चलेगी कि दूसरों के साथ इंडिरेक्ट कैसे करना है दूसरों के साथ बातचीत कैसे करनी है दूसरों के साथ उठना बैठना कैसे है दूसरों के साथ मिल जूल कर काम कैसे करना है तो यह बच्चों को सोशल स्किल्स बता चलेंगे तो नेक्स्ट स्लाइड करेक्टर स्टिक्स औफ कॉपरेटिव लर्निंग की कॉपरेटिव लर्निंग इनु की खसूसियात क्या है तो इसकी पहली खिसूसियत यह है कि student work in teams जो student है वो teams में काम करते हैं students groups बना के काम करते हैं टीमें बना के काम करते हैं ठीक है और टीमें बना कर वो टास्क पूरा करते हैं और उन्हें टास्क के मकासिद को हासल करते हैं ठीक है नेक्स teams are made up of high average and low achieving students तो यह जो team होती हैं इन में तीन तरह के student होंगे एक हुए high achieving students यहीं लाइक जहीन मेहनती तुड़न उसी टीम में वो सकता है कुछ बच्चे average हों कुछ बच्चे दरमियान दर्जेशे पर हों ठीक है ना ज्यादा मेहनती हों ना ज्यादा सुस्त हों और कुछ बच्चे low achieving हों जो ज्यादा मेनत ना करते हूं जो ज्यादा अच्छा रिजल्ट ना देते हूं ज्यादा एक्टिव ना हूं ठीक है तो टीम में जब तीनु तरह के स्टुडेंट आ जाएंगे ऐवरेज और लो इस तरह डाइवरसिटी आएगी तनवह आएगा ठीक है यह टीम बनाते वक्त यह ख्याल रखना है कि आपने तीनु तरह के बच्चे उस टीम में शामल करना है इससे क्या होगा कि जो हाई अचीवर होंगे जो लाइक और जहीन बच्चे होंगे वो टीम की बागदोर समालेंगे वो आगे खड़े हो जाएंगे वो लीडर बन जाएंगे और वो पूरी झीन को मिला के साथ कम करेंगे वो पूरी टीम को साथ चलाएंगे वो ट्यूटर करेंगे वो दोसरों को बताएंगे सिखहेंगे और इस अमल में वह iki उंको भी नालज हासल होगी वह हपने है अचीवर बच्चें ये गवे मैजरी कि क्या है स्ट्रेट जिक तो हमारे यह तो ऐसा नहीं होता कि एक टीम में मुख्तलिफ रेसिस के लोग शामल हों तकरीबन सेमी रेस होती है और कल्चिरल बैग्राउंड भी तकरीबन सेम होता है बच्छों का और जेंडर में जो बच्छों को ग्रुप्स में डिवाइड कि जाता है तो उसमें सेमी जे होता है यह उसमें लेकिंदुनिया में लंग जाते हैं मिक्स कल्चिरल बैक्राउंड रखने वाले और मिक्स जनरल के लोग मेर फीमेल मिक्स रखने जाते हैं है हमारे आफ़ रवार्ड सिस्टम जारू और टो जो नों को भी रिवार्ड मिलता है जब वो task complete कर लेते हैं यह जब task complete कर लेगा तो teacher की तरफ से उन्हें भी reward मिलेगा teacher की तरफ से पूरे group को भी एप्रिशेट के जाएगा और एक individual को भी हर किसी को अलाइदा अलाइदा उसकी achievement पे उसे appreciate किया जाएगा ठीक है तो यह चार खुबियां थी जो पेड़ागोजी में कॉपरेटिव लर्निंग strategy की है next कॉपरेटिव लर्निंग strategy अगर आप अख्यार करते हैं तो इस strategy में कौन-कौन से steps होते हैं ठीक है इस strategy में आपने किन-किन steps को follow करना थो पहला step है presenting goals life lesson सबसे पहले आपने curt , जो lesson है जो सबक है उसका आपने मकासिद बच्चों को यह सामने रखने हैं और बच्चों को बताना है कि यह आज का जो हम lesson है आज का जो हम सबक है पढदने जा रहेρα यह करने जा रहे तो इसके मकासित क्या हैं, इससे आप क्या क्या सीखेंगे और इस तरह बचे क्या होंगे, सीखने के लिए तयार हो जाएंगे फिर आपने प्रेजेंटेशन अफ इंफरमेशन फॉर्म अफ टेक्स्ट यानि आपने बच्चों को टास्क के मतलग जो आपने उनको टास्क देना है उस टास्क के मतलग इंफरमेशन बच्चों को देनी है और लेक्चर की सूरत में नहीं देनी, वो आपने उनको टेक्स्ट की सूरत में देनी है किसी pamphlet की सूरत में देनी है लिखी हुई सूरत में उनको देनी है ता कि उसको खुद पढ़ें खुद समझें और खुद ही उस पर अमल करें और टास्क को कम्प्लीट करें तीसरा स्टेप है स्टुडेंट्स को फिर आपने टीम्स में डिवाइड करना है स्टुडेंट्स की आपने टीम्स बना देनी है तो स्टुडेंट्स की टीम्स जब आप बनाएंगे तो हर टीम में आपने तीन तरह के बच्चे रखने यानि एक टीम में आपने हाई अचीवर रखने लाइक जहीन बच्चे रखने एवरज जो कर कर दी दिखाने वाले बच् और दिखाने माले बच्चे हैं वह दूसरों के साथ मिलकर अच्छी कार करती दिखाएंगे और बहुत कुछ सीखेंगे चोथा स्टेप क्या है जी स्टुडेंट वर्ट गैदर टू का चोथे स्टप में स्टुडेंट जो है वो मिलकर काम करेंगे और आपस में कामों को डिव uletil क mica जो पांच्वा स्टाप है जब तास्क कम्पिलीट हो जाएगा थो हर ग्रूप अपनी STE प्रडक्ट करेगा करेगा घृत किए को महारी UK करना आ और सबस्क्राइब करिए बाद है यह हमारा नतीजा है हमारा इसलट यह हमने बनाया है तिक है यह आपना का भी और आखर पर टीचर क्या करेगा टेस्टिंग वाट ट्राइब वह चक करेगा कि स्टुडेंट्स ने सीखा क्या लाश्ट प्रमें टीचर क्या करेगा कि स्टुडेंट्स ने वो उनसे सवाल जवाब कर सकता है और सवाल जवाब करके वो देख सकता है कि जो students हैं उन्होंने इस task से क्या कुछ सीखा है और सात्वे है recognition of group and individual efforts और सात्वे step में teacher क्या करेगा कि groups की पधिराई करेगा उनको appreciate करेगा उनको feedback देगा और हर बच्चे को individually हर बच्चे को individually वो appreciate करेगा हर बच्चे को अलग अलग फर्दन फर्दन उनकी कोशिशों का कोशिशों के नतीजे में उनको feedback देगा उनकी मजीद रहनमाई करेगा उनकी होसला फजाई करेगा इससे बच्चों में मजीद confidence आएगा और वो वक्त के साथ साथ मजीद बहतर होते चले जाएंगे तो दोस्तों ये सारी activity जो हमने पढ़ी है cooperative learning की ये student centered है आपने इसमें देखा कि सारा role जो है वो student को दिया गया है और teacher यहां बस एक रहनमा के तोर पर काम करता है बाकि सारा काम student करते है student task perform करते है और task perform करते हुए student बहुत कुछ सीखते है वो अपने task के बारे में topic के बारे में अपनी knowledge को बढ़ाते हैं सीखते हैं वो दूसरों को बरदाश्ट करना सीखते हैं वो एक दूसरे के साथ काम करना सीखते हैं वो एक दूसरे के साथ interact करना सीखते हैं तो यहां student खुद सब कुछ learn कर रहा होता है